हेलो फ्रेंट्स वेलकम टू माई यूट्यूब चनल तो फ्रेंट्स लेटेस्ट अपडेड आई डी बी आई बैंक की तरफ से आ रहा है तो जिन स्टुडेंट्स ने भी आई डी बी आई बैंक एग्जेक्यूटिव या फिर एसिस्टेट मैनेजर के फर्म फिल अप किये थे जिसकी लास्ट डेट जो है वो पंदरा अप्ल दोज़र उनीस को लास्ट डेट थी फर्म फिल अप करने की तो फ्रेंट्स लेटेस्ट अपडेड जैसा कि आप यहां पे देख पा रहे हैं काल लैटर जो एड्मिट कार्ड है प्री इग्जेक्यूटिव और एसिस्टेट म मैं आपको बताऊंगा और प्री इग्जामिनेशन ट्रेइडिंग में क्या प्रोसेस आपकी होगी ये भी मैं कम्प्लेट इस वीडियो में डिसकस करूंगा तो फ्रेंट्स अगर आप मेरे चैनल पर नए है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें क्योंकि मैं आपक के लिए ऐसे ही निव अपडेट्स सबसे पहले चैनल पर लेके आते रहता हूं तो जिससे की फ्रेंट्स आप हमेशा मेरी नई अपडेटिड वीडियो से अपडेट रहें फ्रेंट्स तो फ्रेंट्स सबसे पहले मैं आपको यहां पर बता देता हूंगी इसके एड्मिड क काड को डाउनलोड करने का प्रोसेस सेम है मैं आपको यहां पर एक का बताऊंगा सैक्रिन अगर आपने एक्जिक्यूटिव में फिल किया है तो उसका आप सिमिदर्ली वैसे ही करेंगे तो यहां पर क्लिक करने के बाद आप दे सकते हैं डिवाइस नॉट सूटेबल तो आप यहां पर डेस्क टाफ साइड को क्लिक कर देंगे तो आपके पास यहां पर पेज कंप्लीट ओपन होके आज आएगा जैसे आपके लाप टॉप में पेज ओपन होके आता है तो फिर द्यान दें कि एड्मिट कार्ड आप अपने गुगल का जो क्रोम प्राउजर है उसी को यूज करके यहां पर डॉट करेंगे तो फ्रेंसे डॉट करने के लिए आपको यहां पर लॉग इन डेटेल्स अपनी फिल अप करने है अपना रेजिस्ट्रेशन नमबर जो आपको आपको आपना पासवर्ड डालना है पासवर्ड अपना जो आपका डेटा बठ रहेगा यहां पर पासवर्ड रहेगा उसके बाद यहां पर सही से कैप्चर डालके लॉग इन कर लेंगे तो लॉग इन करने के बाद आपको वहां पर ड्रेकली ऑप्शन आएगा अड्मिट कार्ड को डाउनलोड करने का तो इस तरह कैसे आप प्रे एग्जामिनेशन ट्रेनिंग कार लाइटर को सिंपले डाउनलोड कर सकते हैं और फ्रेंसे द्यान देंगे अगर आपके पास लॉग इन डेटेल्स याने कि अगर आपके पास रजिस्टेशन नमबर आप बूल गया है तो आप सिर्फ और सिर्फ अपनी मेल आईडी आपको याद है जो आपने फिर्म फि करने के बाद आपकी मेल आईडी पे सकसफुली आपका जो रेजिस्टेशन नमबर है वो आज आएगा वो रेजिस्टेशन नमबर यूज़ करके आप यहाँ पे ड्रकली लॉग इन कर सकते हैं फिर यहां से अड्मिट कार्ड आपका डंगलोड हो जाएगा तो फिर्स आब मैं आपको बता देता हूं कि प्री इग्जामिनेशन ट्रेनिंग में आपका होगा क्या तो सबसे पहले मैं यहाँ पे ओफिशल नोटिफिकेशन जो आवो आईडी बी आई की एग्जेक्यूटिव की ओपन कर लेता हूं तो यहाँ पे आप जैसे की देख सकते हैं आईडी करने की वो SCST students को दी जाएगी तो मैं द्यान दें कि जो आपकी यह ट्रेनिंग है वो 6 लगा था 6 दिन continue रहेगी 6 मई 2019 से लेके 11 मई 2019 तक तो यह सारी cities है जहाँ पर यह ट्रेनिंग रहेगी और फ्रेंस द्यान दें कि जिन स्टूडेंस ने यहाँ पर फॉर्म फिल करते हैं पी इटी के लिए अपलाई किया था याने के प्री इग्जामिनेशन टेस्ट के लिए ट्रेनिंग के लिए यहाँ पर अपलाई किया था वही स्टूडेंस के लिए यहाँ पर अड्मिट कर रहेगा जिन स्टूडेंस ने यहाँ पर प्री इग्जामिनेशन ट्रेनिंग के रहेगी executive के लिए जो की SC, ST and OBC applicants के लिए रहेगी 6 माई 2019 से लेके 11 माई 2019 तक ये सारी cities के लिए और आप द्यान दे कि जो आपका यहाँ पर cities में रहने का खर्चा होगा मलब वहाँ training जाने तक आपका जो travel रहेगा और फिर वहाँ पर जो आप रहेंगे उसका जो आपका खर्चा रहेगा वो आपको खुद दी उठाने सिर्फ और सिर्फ IDBA bank आपको training provide करेगा SC, ST students और OBC students को बाकि जो भी आपका खर्चा रहेगा training के दुरह वो आपको खुद से यहाँ पर करना पड़ेगा, यहाँ पर complete लिखा हुआ है तो PET will not confer on the applicants any rights of recruitments in IDBA and stay and meet all the expenses याने कि जितने भी खर्चे होंगे वो आपको खुद ही करने है, IDBA bank उसके लिए कोई भी आपको खर्चा नहीं देगा, अब मैं आपको बता देता हूँ IDBA for assistant manager, तो assistant manager की जो आपकी training रहेगी वो आपकी 7 मही 2019 से लेके 13 मही 2019 तक रहेगी यह सारी cities में, उसके बाद मैं आपको बता देता हूँ कि इसमें भी same process है कि अगर आपने pre examination training का पहले से apply कर राखा था जब आपने form fill up किया था तो ही आप इसकी training जो है वो join कर से है otherwise आपका admit card नहीं आएगा, आप pre examination training नहीं लगा सकते SCST students के लिए तो friends यह था पूरा कि कैसे आप pre examination training के admit card को download कर सकते है, पूरी process मैंने आपको phone से बताई हुई है, तो friends बहुत सारे students को यह confusion है कि IDBI bank का जो आपका एक्जेक्यूटी या फिर assistant manager का exam होगा, main exam जो होगा, उसमें negative marking रहेगी या नहीं रहेगी, क्या उसका selection process रहेगा, तो वो मैंने पहले से वीडियो में discuss कर रख है, उस वीडियो का link मैं इस वीडियो के inbox में डाल दूँगा, आप वहाँ से ड्रक्त देख लेंगी, जो आपको confusion and negative marking की और selection process की, वो आपकी उन वीडियो से clear हो जाएगी, तो friends, thank you वीडियो देखने के लिए, और जद आपकमिंग वीडियो के लिए, आप मेरा channel subscribe कर लें, जिससे की friends, आप हमेशा मेरी नई updated वीडियो से update रहें friends, thank you friends